नमस्कार, मैं राहुल नागपाल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है बोल पिचासी। मैं दिल्ली के आज़ाद समाज पार्टी के कार्यालय पर हूं और मेरे साथ दिल्ली की आज़ाद समाज पार्टी की पूरी की पूरी कार्यकारिणी है। मेरे साथ भीखूराम जैन साहब हैं जो दिल्ली प्रदेश के बड़े पदाधिकारी हैं आज़ाद समाज पार्टी के। चंद्रशेखर रावण ने नगीना से अपना नामांकन जो है वो कर दिया है और आज उसी खुशी में प्रदेश कार्यालय पर लड्डू एक दूसरे को खिलाए गए हैं। जैन साहब, आपके नेताजी का नॉमिनेशन हो गया, क्या कहना चाहोगे इस मौके पर?
सर, ये एक जीत की पहली श्रृंखला है।
हम्म,
जीत उसको नहीं कहते कि हम चुनाव में जीत जाएं, जीत उसको कहते हैं कि जब संगठन उस मकाम पर पहुंचता है जहां पर वो नामांकन करता है।
हम्म, हम्म,
मैं समझता हूं ये बहुत बड़ी जीत है कि अमूमन जो बहुजन समाज के लोग हैं वो उस शिखर तक पहुंच नहीं पाते और उस शिखर पर पहुंचने के बाद आज उस शिखर पर पहुंचेंगे, कल जीत होगी, कल एमपी बनेंगे, मंत्री बनेंगे, लेकिन ये जो रास्ता है ये बाबा साहब ने जो बताया है, मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी जीत है।
हम्म, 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 आप कह रहे हैं बहुत बड़ी जीत है। नगीना पर वो लोग जो मतलब जो सत्ता में पार्टी है बीजेपी, उसके प्रत्याशी का जिक्र नहीं हो रहा है, समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी का जिक्र नहीं हो रहा है। तमाम टीवी, तमाम अखबार, तमाम सोशल मीडिया पर चंद्रशेखर का जिक्र जो है वो हो रहा है। चंद्रशेखर का कद उतना बढ़ गया है या लोग चंद्रशेखर की लोकप्रियता से लोकप्रियता से जो है वो कहीं ना कहीं डर रहे हैं?
कद तो मान्यवर सिर्फ लोकप्रियता से बढ़ता है।
हम्म,
किसी भी व्यक्ति का कद वहाँ की जनता की वजह से बढ़ता है। आप जैसे खुद ही कह रहे हैं कि जिस प्रकार चंद्रशेखर साहब वहाँ पर लोगों के बीच जाकर गांव-गांव, मैं खुद गया हूँ वहाँ पर, एक-एक गांव गया हूँ मैं, कम से कम पिछले 10 दिन 15 दिनों में मैं कम से कम 150 गांव में गया हूँ, वहाँ 1200 गांव हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो हम लोगों ने वहाँ पर बांटा हुआ है कि इस क्षेत्र आप, तो वहाँ पर मैं लोगों के पास जिस प्रकार गया, मैंने वहाँ मुस्लिम बेल्ट में गया, एससी बेल्ट में गया, मैंने बात रखी, मैंने कहा तुम चंद्रशेखर को जानते हो?
हम्म, हम्म, हम्म,
कहते वो तो हमारे आने वाले नेता हैं। तो वो जो मुहिम वहाँ पर, जो आवाज़, जो वहाँ पर लोकप्रियता है, उसके चलते जो आपने बात कही तो वो अपने आप में सत उभर कर आ रही है।
हम्म। ग्यारह लाख शेड्यूल कास्ट दलित और मुस्लिम है। मुसलमानों के ऊपर वो सीट हमेशा से निर्भर करती है कि कौन जीतेगा। और मुसलमानों के बारे में कहा जाता है कि पहले भाई, फिर सपाई और लास्ट में बसपाई। तो इस बार भाई चंद्रशेखर रावण बन पाएंगे?
बिल्कुल, ये तो आपने खुद ही अपने बात बहुत पहले भाई मैं मुसलमान बेल्ट में गया हूँ, वहां पर मैंने बात रखी कि भाई किसको वो एक अनजान व्यक्ति बन के गया मैं, वहां लोगों ने चंद्रशेखर जी का नाम लिया और चंद्रशेखर जी को वोट पूरे पूरे गांव एक तरफा।
हम्म, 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 हम्म,
और मुसलमानों में ये बात तय है कि मुसलमानों की वोट बढ़ सकती है अगर हम वहां पर एक, क्योंकि जो पुराना वहां के जो एमपीज रहे हैं उन्होंने मुसलमानों को उचित न्याय, उचित राजनीति नहीं दी, इसके कारण वो लोग भी बहुत फ्रस्ट्रेटेड हैं।
हम्म, हम्म। 2009 में वजूद में आई सीट बिजनौर से अलग होने के बाद में, और पहले सपा, फिर बीजेपी और पिछली पिछली बार बसपा के गिरीश चंद्र जाटव वहां से जीते।
हाँ जी।
ऐसे में लग रहा है कि मुसलमान एक तरफा अगर पड़ जाता है चंद्रशेखर रावण को और दलित भी मिल जाता है तो जीत सुनिश्चित है फिर।
मेरा सुझाव ये है कि अगर मुसलमान की वोट अव्वल तो हमें पड़ रही है, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से, कि अगर मुसलमान की वोट बट भी जाती है, लेकिन जो एससी वोट है और जो आपने ओबीसी वोट है, उसमें मेजॉरिटी वोट चंद्रशेखर साहब को मिल रही है, आज़ाद समाज पार्टी को मिल रही है।
हम्म। हम्म।
तो लेकिन क्या होता है कि अभी चुनाव का पहला पक्ष है, अभी और कैंडिडेट्स भी आने हैं, बहुत सी परिवर्तन होगा, लेकिन आज की
हम्म। समाजवादी पार्टी ने मनोज कुमार को उतार दिया है और बहुजन समाज पार्टी ने सुरेंद्र पाल को जो है वो वहाँ पे प्रत्याशी बनाया है। बसपा कितना बड़ा डेंट, आप बसपा को मार पाओगे या बसपा आपको कितने वोट जो है वो नुकसान कर पाएगी?
सर वहाँ पर जो वहाँ का समीकरण है, बसपा को लोग लाइक नहीं कर रहे, बिकॉज़ बसपा ने उत्तर प्रदेश में नगीना की बात कर रहे हैं, बिजनौर की बात करें, वहाँ पर उनको बिल्कुल नज़रअंदाज करा हुआ है। वहाँ की सड़कें, वहाँ की आप डेवलपमेंट देखें तो इतनी निंदनीय है जिसका वर्णन मैं आपसे नहीं कर सकता।
हम्म।
तो वो जो बसपा के नुमाइंदे रहे या सपा के नुमाइंदे रहे, तो वहाँ की जो जनता है नई नई एक आवाज़ को ढूंढ रहे हैं जो कि चंद्रशेखर के अंदर उन्होंने देखी है।
हम्म। चंद्रशेखर के अंदर देखिए, मैं लौट करके जैन साहब के पास आऊँगा, कुछ और एक साथी हैं, इनसे भी बातचीत कर लेते हैं। आ, बड़ी बात यह है कि नगीना पर तमाम लोगों की नज़र टिकी है। चंद्रशेखर रावण का पहला लोकसभा चुनाव है और चंद्रशेखर चूंकि मेरे एक छोटे भाई की तरह और हमारे आंदोलन के साथी हैं, तो हमारी तमाम एक्टिविस्ट और पत्रकारों की भी नज़र उस सीट पर है कि क्या चंद्रशेखर रावण को समाज स्वीकार करेगा या फिर आ, मामला कुछ धुलमुल रहेगा। लेकिन अभी तक जो जानकारी है वो ये है कि चंद्रशेखर रावण उस सीट पर मजबूती के साथ जो है वो लगे हुए हैं। क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम अरुण टाक है। मैं प्रदेश उपाध्यक्ष हूँ, दिल्ली प्रदेश उपाध्यक्ष हूँ आज़ाद समाज पार्टी से। और
डॉक्टर साहब, सवाल वही आता है कि आ, क्या लगता है आपको, आप क्योंकि मैं आपसे सवाल इसलिए भी कर रहा हूँ दिल्ली के लोगों से क्योंकि आप वो तमाम लोग हैं जो दस दस पाँच पाँच दिन नगीना में लगा करके आए हो, आप लोग वहाँ ग्राउंड लेवल पर घूमे हो, क्या है वहाँ के आम आदमी की सोच?
सर आम आदमी की सोच तो वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ चंद्रशेखर भाई है, क्योंकि अ, मैं आपको थोड़ा सा इतिहास बताता हूँ। जब बाबा साहब अंबेडकर संविधान सभा से बाहर निकले, संविधान प्रस्तुति देने के बाद में जब बाहर निकले तो पहले उनकी आंखों में आंसू थे, फिर वो थोड़े से मुस्कुराए। तो बाहर जो कांग्रेस के साथी खड़े थे उन्होंने उनसे पूछा कि आप रो रहे हैं हंस रहे हैं, हमको समझ में नहीं आ रहा। तो अंबेडकर जी ने बोला कि मैंने आज वो चीज इतिहास रचा है जो जो कि राजा के पेट से राजा जन्म नहीं दे लेगा, संविधान के पेट से राजा जन्म देगा,
मतलब मतपेटियों से राजा पैदा होगा, रानी की कोख से राजा पैदा नहीं होगा।
नहीं होगा। दूसरी चीज, उसके विपरीत उन लोगों ने क्या किया, जब हमारे को 131 सीट एससी की दे दी गई, आज भी हमारे 131 सांसद बैठे हुए हैं, मगर वो लोग हमारी तरफ क्यों नहीं देखते? उसका एक बहुत बड़ा रीज़न है। उस समय पे क्या हुआ था, जब एक कांग्रेस लीडर को पता चला कि एससी सीट हो गई है, उन्होंने क्या करा, अपने घर में से किसी एक व्यक्ति को उठाया, उसका एससी सर्टिफिकेट बनाया, उसको इलेक्शन में उतार दिया।
हम्म। हम्म।
उसको ना तो ए पता था ना जेड पता था, और वो सिर्फ कठपुतली की तरह उनके साथ काम करते रहे।
हम्म।
तो आज भी वो 131 जो विधायक वहाँ पे जो लोक लोकसभा में बैठे हुए एमपी बैठे हुए हैं हमारे, वो आज भी उन कांग्रेस और उस बीजेपी की सरकार के सिर्फ कठपुतलियाँ हैं। मगर आज जो चंद्रशेखर भाई काम कर रहे हैं वो मतदान की पेटी से राजा बन के आएंगे और एक हज़ार एक परसेंट बन के आएंगे। नगीना लोकसभा में चंद्रशेखर भाई के अलावा ना तो बीजेपी के कैंडिडेट को कोई जानता, ना बीएसपी के, ना आपके अखिलेश यादव के।
हम्म, तो ये बल्कि जीत को लेकर के एक तरीके से निश्चित है कि जीत तो वहाँ पर होनी है। और एक कुछ सीनियर साथी हैं, इनसे बात कर लेते हैं। कहाँ से आए हैं आप?
मैं तो जी जन्म तो मेरा हरियाणा का है और रह रहा हूँ दिल्ली में।
हम्म। दिल्ली में रह रहे हो तो आज़ाद समाज पार्टी से जुड़े हो या भीम आर्मी से जुड़े हो, चंद्रशेखर से जुड़े हो?
मैं तो भाई चंद्रशेखर से जुड़े हुआ हूँ।
हम्म।
वो किसी भी बीमार में भी लगा लो, जहाँ भी ऑर्डर देगा हम वहीं जाएंगे।
वही जाएंगे। किस जाति से आते हैं आप?
मैं जाट कम्युनिटी से हूँ।
जाट कम्युनिटी से। बड़ी बात बता दूं कि पहले जिनसे हम बात कर रहे थे वो जैन साहब थे, दूसरे टाक साहब बोले तो दलित समाज में वाल्मीकि जाति से, और आप जो हैं वो चौधरी साहब हैं, जाट हैं, हरियाणा के जाट। तो ये बहुजन समाज है जिसको कहा जाता है S C S T minority को मिलाकर के बहुजन समाज। तो आप जाटों को तो कहा जाता है कि जाट तो जो है वो कंधे पर लठ रह करके हिंदू धर्म की रक्षा में लगे हुए, तो आप यहाँ क्या कर रहे हो?
ना जी, हमारे को तो एक मेरा भैया है, खाप का प्रधान है, राजपाल कलकल, उसने पहली बाइक दे दी थी अगर भाई हम जाट हैं, हिंदू नहीं है।
हम्म। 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 अच्छा, जाट हो हिंदू नहीं हो?
जाट है, उसने ये पहली बाइक दी थी।
हम्म।
तो हम विश्वास नहीं करते हम हिंदुओं में, क्योंकि सारा का सारा जो बीमारी आ रही है ये हमारे को गुमराह करके नहीं कर रखा है।
हम्म। हम्म।
आप कह रहे हो एक सौ इकतीस, एक सौ इकतीस तो खाली एसी के हुए ना, एसी के हैं, और उसके अंदर बहुजन ओबीसी भी हैं, ओबीसी के भी हैं।
हम्म। हाँ हाँ हाँ। ओबीसी के। हम्म।
वो एक तेज तेज पत्ता हो है सब्जी में डालने वाला मसाला, उसकी तरह हम हमारे को यूज करते हैं और फिर बखत यूज करके उसको निकाल के फेंक देते हैं।
हम्म। हम्म। स्वाद के लिए है।
हाँ, खाली स्वाद के लिए लिखते हैं हमारे।
हाँ, ये बड़ी बात है कि स्वाद के लिए।
जैसे जैसे उधर दुष्यंत है, जैसे जितने भी आए ना, सबको यूज करते हैं।
हाँ। हाँ।
और वो ऐसी है ना, वो तो बेचारे दिहाड़ी पर रख रखे हैं, खेत दे रखे उनको, अगर वो गलत चल चले तो उनको अगले साल टिकट नहीं मिलेगी, तो उनकी मजबूरी है।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
अब वो भी अपना स्वाद ले रहे हैं और वो भी स्वाद ले रहे हैं।
चंद्रशेखर से उम्मीद है।
चंद्रशेखर से भाई से मेरे को काफ़ी उम्मीद है, क्योंकि उसके जो विचार हैं, मैं विचारों को देखता हूँ, इतनी उम्मीद है उससे।
हम्म।
भविष्य की में पता नहीं क्या छुपा हुआ है, पर मेरे को लगता है बहन मायावती से ये आगे निकल जाएगा ये लड़का।
हम्म। मायावती से उम्मीद टूटती हुई दिखाई दे रही है।
उससे उम्मीद टूट गई हमारी, नहीं तो अगर वहाँ पर वो मनुवादी लोग नहीं घुसते तो बहन जी आज प्रधानमंत्री बन जाती।
बहन जी आज प्रधानमंत्री बन जाती, कहना है चौधरी साहब का। और ये हमारे साथ पुराने साथी हैं वीर सिंह जी, दिल्ली पुलिस से रिटायर हैं और चंद्रशेखर के बड़े मजबूत साथी हैं। वीर सिंह जी नगीना फिर घूम करके वहीं आते हैं।
नगीना वास्तव में नगीना बनेगा इस बार?
नगीना एक तो मान्यवर कॉन्स्टिट्यूंसी का नाम है, वो नगीना एक नगीने की अंगूठी भी होती है।
हम्म। अंगूठी भी होती है हाँ।
भाई साहब ने नगीने की अंगूठी पहन ली है, ऐसा हमारा विश्वास है, क्योंकि हम जैन साहब के साथ पूरी टीम हम वहाँ एक हफ्ता लगा के आए हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
गांव, एक एक गांव, एक एक घर, एक एक गली हम घूमे हैं।
हम्म।
और इस विषय से हटकर मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ मान्यवर, अगर इस संघ को नहीं रोका गया चौबीस में तो देश के लिए आखिरी चुनाव होगा बहनों भाइयों।
हम्म हम्म।
इसलिए देश का लोकतंत्र और संविधान बचाने के लिए संघ को रोकना बहुत जरूरी है, नहीं तो ये आपके पत्रकारिता ये आपका भी सारा काम छीनने वाला है। ठीक है, संविधान खतरे में है, लोकतंत्र खतरे में है। ये लड़ाई मैं पिछले पाँच साल से बोल रहा हूँ पब्लिक में, ये लड़ाई, ये इलेक्शन मनुस्मृति वर्सेस संविधान, मंडल वर्सेस कमंडल, और बीच में कुछ नहीं है। ये समझकर
चंद्रशेखर इसको लड़ पाएँगे।
चंद्रशेखर भाई वो नब्बे प्रतिशत जनता की आवाज हैं, उनका वर्ल्ड की पत्रिका में नाम आया। ये यहाँ का तो भांड मीडिया, दलाल मीडिया अगर प्रचार करता तो आज भाई साहब की कुछ अलग ही पोजीशन होती। वर्ल्ड की पत्रिका में नाम आया, वर्ल्ड के सौ उभरते हुए नेताओं में, इंडिया के नहीं वर्ल्ड के। तो यहाँ का मीडिया का ये हाल है। तो ये आपका लोगों का धन्यवाद।
चलिए खैर इन्होंने हमारे लिए भी धन्यवाद कहा। क्या नाम है आपका?
साहब मेरा नाम विजय सिंह है और मैं दिल्ली प्रदेश आज़ाद समाज पार्टी से कोर कमेटी का सदस्य हूँ और मैं धन्यवाद देता हूँ कि आप यहाँ पर आए।
हम्म। तो क्या कहना चाहोगे? तमाम पूर्व के जो हमारे पैनल में जो लोग थे, पैनलिस्ट थे, उनको आपने सुना, तो उनकी बात से सहमत हैं?
मैं बिल्कुल सहमत हूँ। साहब बाबा साहब के बाद यदि इस देश के अंदर कोई पैदा हुआ तो साहब कांशीराम साहब के जो मिशन को एक एक बहुजन ने चलाया, वो आज भाई ने उसको आगे बढ़ाने में जो हमारा बैक हो गया था उसको आगे बढ़ाने में सबसे अहम रोल साहब ने भाई एडवोकेट चंद्रशेखर आज़ाद आज़ाद।
आरोप लग रहा है कि अखिलेश यादव ने धोखा दे दिया। आपको लगता है कि अखिलेश यादव ने धोखा दिया या धोखे में चंद्रशेखर थे पहले से?
समस्या है कि इस देश के अंदर बहुजन समाज हमेशा धोखे में, इन्होंने धोखे से ही हर चीज़ बहुजन समाज को
नहीं, अखिलेश भी तो बहुजन समाज है, उनका बंगला भी गौमूत्र से धोया गया, उनके भी उनको भी कहा गया शूद्र हो। तो
नहीं, मैं आपको इस स्पष्ट बताऊं, ये जब तक नहीं था मुलायम सिंह यादव जी ने एक बार बहुजन समाज को बड़ा ललकार, बड़ा उस कैटेगरी पे लाकर खड़ा किया, पर जो आज आज जो भाई चंद्रशेखर आज़ाद को आज इनको समझ आया, अखिलेश जी को याद होगा पीछे जिन्होंने सम्मिलित करने का प्रयास किया, पर वो उनको अब समझ आ रहा है कि मैं बहुजन समाज के बगैर मैं सरकार नहीं बना सकता। पर भाई शेखर भाई ने, एडवोकेट चंद्रशेखर जी ने निर्णय लिया, साहब कांशीराम साहब के उस उद्देश्य को पूरा करने के लिए इस देश के अंदर आज उन्होंने कदम बढ़ाया। उन्होंने कहा नहीं, साहब अकेले चले थे, कारवां बढ़ता चला गया और आज देश के अंदर बहुजन समाज आज उस पोजीशन पे है। साहब की देन है कि साहब ने आज बोलना सिखा दिया। आज हम खड़े हुए हैं आपके सामने। बाबा साहब के बाद मिशन को साहब ने ही आगे बढ़ाया और भाई को उसको आगे लेकर जा रहे हो। इस देश के अंदर जो आज स्थिति है, आज जो स्थिति है उसको देखते हुए इस देश के अंदर कहीं भी अत्याचार होता है, कहीं भी चंद्रशेखर जी पहुंचते हैं, वो वो उम्मीद नहीं, वो आगे खड़े होते हैं।
हम्म, चंद्रशेखर पहुँचते हैं, उम्मीद है उनसे।
वो कहते हैं सबसे पहले जो भी गोली चलेगी या कोई भी ऐसा होगा मैं उसको झेलने के लिए तैयार हूँ।
चलिए, तो ये तमाम हमारे आज के मेहमान थे और मैं आज़ाद समाज पार्टी के आ, दिल्ली प्रदेश के दफ्तर में हूँ। भीखूराम जैन साहब, तमाम साथी, और मैं और भी कुछ लोगों से बात करूँगा, लेकिन मैं इस वीडियो को, इस बातचीत को एक और हमारे मेहमान हैं उनसे एक मिनट की बातचीत करने के बाद हम लोग इसको ख़त्म करेंगे।
मेरा नाम बृजमोहन करोतिया है।
करोतिया जी, चंद्रशेखर रावण को सांसद बना रहे हो 2024 में?
हाँ बिल्कुल, पूरी ताकत के साथ बहुजन समाज वहाँ पर भाई चंद्रशेखर को जिताने के लिए एकजुट है और पूरी उम्मीद है कि भाई चंद्रशेखर जी इस बार संसद में पहुँच जाएंगे।
हाँ हाँ हम्म, हम्म। पूरे S C S T O B C समाज, जिसको बहुजन समाज कहा जाता है, उसको लेकर के चुनाव वहाँ पे लड़ा जा रहा है। तो लगता है कि बहुजन समाज पार्टी जो, क्योंकि सिटिंग सांसद भी उनका वहाँ पे है, आ, वो जीते हुए हैं, तो उनको आप हरा पाओगे? समाजवादी पार्टी के मनोज जो हैं वहाँ पर, जो जज साहब हैं पूर्व, वो नौकरी छोड़ करके आए, उनको आप हरा पाओगे? बीजेपी ईवीएम तमाम फैक्टर हैं, फिर आ, सबका साथ सबका विकास, अस्सी करोड़ लोगों को आ, कलम खाने के लिए दे रहे हैं, तो उनको हरा पाओगे आप?
देखिए, हार और जीत जो होती है एक उम्मीद पर होती है। आदमी वही जीतता है जिससे लोगों की उम्मीद बंधी होती है। जिन पार्टियों को अब तक हमने देखा वहाँ पर जो एमपी रहे हैं, तो वो वहाँ पर कोई काम नहीं कर पाए हैं, लोगों की आवाज़ नहीं बन पाए हैं। और आज भाई चंद्रशेखर जो बहुजन समाज की एक देश ही नहीं पूरी दुनिया में एक आवाज़ है, तो लोग उनसे उम्मीद लगाए हुए हैं कि वो जो है उनकी आवाज़ बन करके नगीना का प्रतिनिधित्व वास्तव में कर पाएंगे। जो बाबा साहब का उद्देश्य था कि वास्तविक प्रतिनिधित्व होना चाहिए, समाज की आवाज़ संसद में पहुंचनी चाहिए, जो अभी तक नहीं पहुंच पाई है, तो उस आवाज़ को पहुंचाने की उम्मीद भाई चंद्रशेखर से वहाँ का समाज कर रहा है। इसलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि इस बार भाई चंद्रशेखर उस सीट पर जीत करके नगीना को वो प्रतिनिधित्व दिलाएंगे जो सच्चा प्रतिनिधित्व होना चाहिए।
होना चाहिए। तो मैं तमाम लोगों से बातचीत की, इसमें मज़े की बात यह है कि यहाँ पर वाल्मीकि भी थे, यहाँ पर जाट भी थे, यहाँ पर गुर्जर भी थे, यहाँ पर चमार भी थे, यहाँ पर जैन भी थे। वो तमाम बहुजन समाज जिसकी कल्पना मान्यवर साहब कांशीराम और बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने की, वो तमाम लोग यहाँ पर थे। और मैंने पहली बार देखा है कि किसी S C S T O B C के दफ्तर में इतने सारे लोग बहुजन समाज के पदाधिकारी हैं। इस पूरी बातचीत के बारे में आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। धन्यवाद।